Hello, good morning students. Welcome to BVN learning class. How are you students? I wish you will be better at your home. Dear student, today will be do MCQs of chapter number 5th. Today date is 10 October 2020, day Saturday. Chapter number fifth, क्या बताती हैं किताबें और खबरें। आज हम इसके एमसीक्यूज क्वेश्चंस करेंगे। Let we start. परीक्षा में आने वाले बहुविकल्पीय प्रश्न, जिन्हें मल्टी चॉइस क्वेश्चंस कहते हैं। अवर फर्स्ट क्वेश्चन इज, वेदों की संख्या कितनी होती है? तो इसमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, दो होते हैं, तीन होते हैं, चार होते हैं या आठ होते हैं। तो डियर स्टूडेंट, वेदों की संख्या चार होती है, यानी कि C option is our correct answer. Our next question is, सबसे पुराना वेद कौन सा है? इसमें चार वेद दे रखे हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। तो स्टूडेंट, सबसे पुराना वेद है वो हमारा है ऋग्वेद, यानी कि A option is our correct answer. Our next question is, Rigveda की रचना कब हुई थी? तो इसमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, तीन हजार साल पहले, पैंतीस सौ साल पहले, चार हजार साल पहले और या फिर पाँच हजार साल पहले। तो स्टूडेंट, ऋग्वेद की रचना पैंतीस सौ साल पहले हुई थी, यानी कि B option is correct answer. Our next question है, ऋग्वेद में वर्णित प्रार्थनाओं को क्या कहा गया है? दोहे कहा गया है, प्रार्थनाएं कही गई हैं, सूक्त कहा गया है या फिर छंद कहते हैं। तो ऋग्वेद में वर्णित प्रार्थनाओं को सूक्त कहा गया है, यानी कि C option is our correct answer. Our next question है, वेद किस भाषा में लिखे गए हैं? वैदिक संस्कृत में, हिंदी में, प्राकृत में या फिर अंग्रेजी में। तो वेद स्टूडेंट वैदिक संस्कृत भाषा में लिखे गए हैं, यानी कि A option is our correct answer. Our next question है क्वेश्चन नंबर सिक्स, दक्षिण भारत में किस भाषा परिवार की भाषाएं बोली जाती है? तो स्टूडेंट, संस्कृत बोली जाती है, द्रविड़ बोली जाती है, आर्य बोली जाती है या एस्ट्रो एशियाई बोली जाती है। तो दक्षिण भारत में स्टूडेंट द्रविड़ परिवार की भाषाएं बोली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी द्रविड़ भाषा परिवार की भाषा है? संस्कृत, उड़िया, बंगाली, मलयालम। तो द्रविड़ भाषा परिवार की जो भाषा स्टूडेंट वो मलयालम, यानी कि D option is our correct answer है।
और नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड और मध्य भारत के कई हिस्सों में किस भाषा परिवार की भाषाएँ बोली जाती है? आर्य, द्रविड़, संस्कृत या एस्ट्रो एशियाटिक। तो स्टूडेंट, झारखंड और मध्य भारत के कई हिस्सों में ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार की भाषाएँ बोली जाती है, यानी कि हमारा D option is correct answer. Our next question is, Rigveda में किस ऋषि के सतलुज और व्यास नदियों के साथ वार्तालाप का वर्णन है? हमें इसमें ऋषि का नाम बताना है। ए ऑप्शन है हमारा विश्वामित्र, बी ऑप्शन है हमारा द्रोणाचार्य, सी ऑप्शन है हमारा दधीची और डी ऑप्शन है हमारा मातंग। तो स्टूडेंट, ऋग्वेद में विश्वामित्र ऋषि के सतलुज और व्यास नदियों के साथ वार्तालाप का वर्णन है, यानी कि A option is our correct answer. Our next question is, Rigveda में किन दो नदियों को देवी के रूप में प्रस्तुत किया गया है? गंगा यमुना, सतलुज व्यास, रावी चेनाब या झेलम सिंधु। तो ऋग्वेद में जो दो देवियाँ हैं, सतलुज और व्यास को देवी के रूप में प्रस्तुत प्रस्तुत किया गया है, यानी कि B option is our correct answer. और नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वेद में किन दो समूहों का वर्गीकरण काम के आधार पर किया गया है? पुरोहित और राजा का, वैश्य और शूद्र का, किसान और पशुपालक, शिल्पकार और चित्रकार। तो स्टूडेंट, ऋग्वेद में पुरोहित और राजा का वर्गीकरण काम के आधार पर किया गया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन is, वैदिक काल में जनता या पूरे समुदाय के लिए किस शब्द का प्रयोग होता था? ए ऑप्शन है जन, बी ऑप्शन है विष, सी ऑप्शन है ए और बी दोनों, डी ऑप्शन इनमें से कोई भी नहीं। तो स्टूडेंट, वैदिक काल में जनता या पूरे समुदाय के लिए जिस शब्द का प्रयोग किया जाता था वो जन और विष, यानी कि हमारा ए और बी दोनों बोथ ऑप्शन इज करेक्ट. तो हमारा इसमें सी ऑप्शन होगा जिसमें दोनों दिए गए हैं। Our next question is, महापाषाण कब्रें बनाने की प्रथा कब आरंभ हुई? समय बताना है स्टूडेंट हमें। 2000 साल पहले, 2500 साल पहले, 3000 साल पहले या फिर 3500 साल पहले। तो महापाषाण कब्रें बनाने की जो प्रथा है स्टूडेंट, वो आज से लगभग 3000 साल पहले शुरू हुई थी, यानी कि C option is our correct answer.
Our next question है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चरक कौन था? तो एक ये महान वैद्य था, एक महान पुरातत्वविद था, या महान राजा था, या एक महान सेना नायक था। तो स्टूडेंट चरक एक महान वैद्य था, यानी कि A option is our correct answer. Our next question, Charak Samhita की रचना किसने की थी? कौटिल्य ने की थी, चरक ने की थी, जयदेव ने की थी या कल्हण ने की थी? तो चरक संहिता की रचना स्टूडेंट चरक ने ही की थी, यानी कि B option is our correct answer.
The line.
Our next question is question number sixteen, Charak ने मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डियों का वर्णन किया है? 206, 360, 500 या 600? तो स्टूडेंट चरक ने मनुष्य के शरीर में 360 हड्डियों का वर्णन किया, यानी कि B option is our correct answer. Our next question है, आधुनिक शरीर रचना में विज्ञान के अनुसार मनुष्य के शरीर में हड्डियों की संख्या कितनी है? तो मॉडर्न साइंस के अनुसार मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डियाँ होती हैं, कितनी बोन्स होती है? ऑप्शन है इसमें 206, 360, 500 या फिर 600। तो आधुनिक मॉडर्न साइंस के अनुसार मनुष्य के शरीर में कुल हड्डियाँ 206 होती है, यानी कि A option is our correct answer. Our next question है क्वेश्चन नंबर 18, चीन में लेखन कला के सबसे पुराने उदाहरण कब के हैं, यानी कि कितने समय पुराने के हैं? ए ऑप्शन है 2000 साल पहले, बी ऑप्शन है हमारा 2500 साल पहले, सी ऑप्शन है हमारा 3000 साल पहले, डी ऑप्शन है हमारा 3500 साल पहले। तो चीन में लेखन कला के सबसे पुराने उदाहरण आज से 3500 साल पहले, यानी कि D option is our correct answer. Our next question, Rigveda की कागज पर छपाई करने का कार्य पूरा किया गया, यानी कि कितने वर्ष पहले पूरा किया गया? चार ऑप्शन है इसमें भी। ए ऑप्शन है हमारा 150 साल पहले, बी ऑप्शन है हमारा 500 साल पहले, सी ऑप्शन है हमारा 600 साल पहले, डी ऑप्शन है हमारा 700 साल पहले। तो डियर स्टूडेंट, ऋग्वेद की कागज पर छपाई करने का जो कार्य है वो 150 साल पहले पूरा किया गया, यानी कि A option is our correct answer. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 20, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम किस भाषा परिवार की भाषाएँ हैं? ये भारतीय यूरोपीय भाषाएँ हैं या ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषाएँ हैं या द्रविड़ परिवार की हैं या प्राकृतिक है? तो डियर स्टूडेंट, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम ये सभी भाषाएँ द्रविड़ भाषा परिवार की भाषाएँ हैं, यानी कि C option is our correct answer.
This is complete student. Dear student, this question write in your fair notebook and learn. Stay home, stay safe. Thank you students.